Lewis Hamilton 2008 की वर्ल्ड championship Felipe Massa से एक पॉइंट से जीते थे। बर्नी एकल्स्टन का बहुत ही रिसेंट इंटरव्यू सुने तो उनके हिसाब से क्रैश गेट की कंट्रोवर्सी के कारण सिंगापुर ग्रांड प्री का result कैंसिल हो जाना चाहिए था 2008 का, जिसके कारण 18 में से खाली 17 रेसें बाकी रहती। Felipe Massa पांच पॉइंट से Lewis Hamilton से वर्ल्ड championship जीत जाते। बट क्या ऐसा हो सकता था? Let's analyse the last four races of the 2008 season. अगर 2008 की इनॉग्रल सिंगापुर ग्रांड प्री से रेनो की क्रैश गेट वाली चीटिंग हटा दें तो फरारी के लिए भी ये वीकेंड को सदमे से कम नहीं था। पहले तो फरारी ने जब Felipe Massa को रिफ्यूल करने के लिए पिट में बुलाया तब उनको प्री मेच्योरली रिलीज कर दिया गया, जिसके कारण उनका फ्यूल का होस गाड़ी में ही कनेक्टेड रह गया। लकीली किसी को लगी नहीं, पर उन्होंने सेफ्टी कार पीरियड खत्म होने के बाद ग्रिड को एंड में ज्वाइन किया था। सिर्फ यही नहीं, उनको एक स्टॉप को पेनल्टी भी मिली क्योंकि फरारी ने उनको एड्रियन सुटिल के बहुत ही क्लोजली रिलीज करा था पिट के अंदर। फिर अगली रेस जापान के अंदर हैमिल्टन ने पोल पोजीशन सिक्योर करा, मासा ने फिफ्थ। वैसे पूरी गलती मासा की नहीं थी, बट मासा ने हैमिल्टन को टक्कर तक मार दी। पेनल्टीमेट रेस चाइना के अंदर Lewis Hamilton ने पोल जीता और Felipe Massa से वो रेस 15 सेकंड से जीती। लास्ट रेस ब्राजील के अंदर Felipe Massa ने अपने होम रेस तो जरूर जीती, पर एक cool and composed Lewis Hamilton ने पूरे कैलेंडर की लास्ट रेस के लास्ट कॉर्नर पे टीमो ग्लॉक को ओवरटेक करके वर्ल्ड championship जीती 2008 की। अब आंकड़ों की बात माना तो 2008 की वर्ल्ड championship दोनों ही ड्राइवर डिजर्व करते थे, बट अल्टीमेटली 2008 के रूल्स ये कहते हैं कि वर्ल्ड championship ट्रॉफी एक ड्राइवर को देने के बाद उस रूल को कोई रिवर्स नहीं कर सकता, चाहे कुछ हो जाए। इसलिए तो 2009 के अंदर नेल्सन पीके जूनियर ने रिवील करा कि सिंगापुर ग्रांड प्री वाला क्रैश नेचुरल नहीं था बल्कि मैच फिक्सिंग थी। बर्नी Formula 1 की इमेज बचाने के लिए चुप रहे। 2008 की सिंगापुर ग्रांड प्री के अंदर जो भी हुआ वो अनफेयर था, बट अब जब Felipe Massa ने एक ऑफिशियल कंप्लेन लॉन्च करी है 15 साल बाद, मेरे हिसाब से दुनिया भर के लॉयर उस result को रिवर्स नहीं कर सकते। But I don't know, let's see. Stranger things have happened in Formula 1. For more such updates please follow my channel.